बलिवुड के सबसे सेक्षी एक्टर शाहिद कपूर मीरा राजपूत की जोड़ी बलिवुड के बेस्ट का पल में से एक है शाहिद कपूर जल्द ही संजलीला भंसाली की फिल्म पदमावती में नजर आने वाले हैं इस बीच शाहिद कपूर एक नए विवाद में फस गए हैं यह विवाद शाहिद कपूर की फिल्म पदमावती से जुड़ा नहीं है बल्कि उनकी रियल लाइफ से जुड़ा है इन दिनों शाहिद कपूर अपने एक बयान को लेकर सोशल मीडिया पर खूब ट्रोल हो रहे हैं शाहिद कपूर ने हाल ही में मीडिया से बाचीत के दोरान अपने मीरा राजपूत के रिलेशन पर बात करते हुए बहुत कुछ कहा शाहिद कपूर ने अपने रिष्टे पर बड़े ही बूल्ड मजा किया अंदाज में कहा था कि मेरी लाइफ में सबसे ज्यादा मजा किया वाक्या था कि 18 साल की उम्र में मुझे आइडिया नहीं था कि मैं जिस लड़की से शादी करूंगा उसकी उम्र उस वक्त 5 साल रही होगी शाहिद ने आगे यह भी कहा कि यह मेरे लिए सबसे ज्यादा नौटी चीज थी शाहिद कपूर के इस बयान पर यूजर्स ने उन्हें आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया है शाहिद कपूर के इस बयान पर भढ़के एक यूजर ने लिखा है कि इसमें इतना ड्रमेटिक होने की क्या जरूरत है फनी क्या है? तो वहीं दूसरे यूजर ने तो यहां तक लिख दिया है कि पहले भी ये इस तरह की बखवास कर चुका है बता दें कि यहां पहली बार नहीं है जब शाहिद कपूर ने अपनी पत्नी मीरा राजपूत को लेकर इस तरह का बयान दिया है शाहिद इस से पहले भी अपने बयान में कह चुके हैं कि वो मीरा राजपूत के दूसरे हस बैंड है हाला कि शाहिद ने आगे यह भी कहा कि मीरा के पहले पती उनका फोन है